दोस्तों इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस में रिलीज होंगी बहुत सारी मूवीज और होगा एक साथ क्लैश। जैसे कि गाइज आप लोगों को पता होगा 23 सितंबर को सन्नी पाजी दुलकर सलमान की Chup revenge of the artist भी रिलीज हो रही है। आर बाल्की की एक बड़ी मूवी कहूंगा, हालांकि बजट कम है। वहीं इसके अलावा दोस्तों एक इंडो नेपाली मूवी, एक बड़ा प्रयास यहाँ पे किया जा रहा है, यानी कि Prem Geet 3 रिलीज हो रहा है हिंदी लैंग्वेज में। वहीं दोस्तों आर माधवन की धोखा भी बॉक्स ऑफिस में रिलीज हो रही है। काफ़ी सारे लोग पूछ रहे हैं कि इनकी एडवांस बुकिंग खुल गई है तो एडवांस बुकिंग रिपोर्ट बताओ, और एडवांस बुकिंग नहीं खुली तो भाई कब खुलेगी, स्क्रीन किसको कितना मिल सकता है, डे वन की कमाई क्या हो सकती है, वही इसके अलावा बजट क्या है इनका। तो आपका भाई आज के इस वीडियो में दोस्तों इन सभी बातों के ऊपर चर्चा करेगा। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों वैसे तो तीन मूवी रिलीज हो रही है, हालांकि और भी रिलीज हो रही होंगी 23 सितंबर को, लेकिन मेनली इन तीन मूवी को हम लोग गिनेंगे क्योंकि कहीं ना कहीं इनका आ, कह सकते हैं कि बड़ा यहाँ पे क्रेज़ मालूम पड़ रहा है, हाइप भी अच्छी खासी है। लेकिन इन सब में सबसे ज़्यादा जो गाइज हाइप है वो है भाई साहब चुप मूवी का। दुलकर सलमान अभी रिसेंटली में ही दोस्तों उनकी एक तेलुगु मूवी ब्लॉकबस्टर हुई है सीतारामम, यानी कि उनका क्रेज़ काफ़ी अच्छा है। और अगर आप लोग उस मूवी का दोस्तों जाके देखो कि इंटरेस्ट कैसा है बुक माई शो में, तो 32-33 के इंटरेस्ट मिल चुका है, यानी कि भाई हाइप तो इस मूवी का है। ऊपर से सन्नी पाजी इस मूवी में पुलिस ऑफिसर के किरदार में है, तो पाजी को भी देखने के लिए काफ़ी सारे लोग बेकरार हैं थिएटर में, बहुत लंबे समय बाद आएंगे। हालांकि उनका गदर पार्ट टू का हाइप तो भाई नेक्स्ट लेवल का है। देखो भाई एडवांस बुकिंग आज 12 बजे खुलने की बात हुई थी, लेकिन दोस्तों मैं चेक कर रहा हूँ दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद कहीं भी इसकी एडवांस बुकिंग नहीं खुली। अभी ऐसा क्यों हुआ कहा नहीं जा सकता। बताया जा रहा था कि फ्री में टिकट मिलेगा कल, यानी कि ट्यूसडे को इसका स्पेशल स्क्रीनिंग फ्री वाला होगा फैंस के लिए, जनता के लिए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब इसके पीछे की क्या वजह रही होगी दोस्तों कहा नहीं जा सकता। दोस्तों इसकी एडवांस बुकिंग तो अभी नहीं आया है, लेकिन मैं यहाँ पे आपको कलेक्शन का प्रिडिक्शन लगा के बता सकता हूँ कि ये कितना कमा सकती है। बजट देखो भाई, इसका बहुत मामूली बजट है। हालांकि दोस्तों मुझे यकीन नहीं आया, मैंने बहुत सारे वेबसाइट में चेक किए तो हर जगह 10 करोड़ रुपए बता रहा है। अगर हम लोग विकीपीडिया भी देख रहे हैं तो 10 करोड़ रुपए दिखा रहा है, यानी कि कहीं ना कहीं बहुत लिमिटेड बजट में इसको बना के निकाला गया है। यानी कि चांस 100% है इस मूवी का सुपर हिट होने का। आ, मतलब ये मूवी हिट हो हो सकती है। और कहीं ना कहीं सीतारामम हिट होने के बाद यहाँ पे दुलकर सलमान के फैंस को एक और तोहफा मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि सन्नी पाजी के फैंस भी बहुत बेकरार हैं, तो बजट तो बहुत आराम से पास हो जाएगा। ये मूवी अपने बॉक्स ऑफिस में गाइज अगर मैं कम से भी कम आपको बताऊं, मान के चलो 30-40 करोड़ रुपए कमाती है, तो ये सुपर हिट का वर्डिक्ट लेके चली जाएगी। स्क्रीन दोनों ही मूवी प्रेम गीत और धोखा से इसको ही ज़्यादा मिलेगा, जबकि बजट अगर हम लोग तीनों में देखें सबसे ज़्यादा बजट धोखा मूवी का है। धोखा मूवी पे भी आऊँगा, प्रेम गीत पे भी आऊँगा, लेकिन दोस्तों चुप मूवी मुझे लगता है कि हिट का वर्डिक्ट लेके जाएगी बॉक्स ऑफिस में और अलग तरीके के यहाँ पे कंटेंट देखने को मिल रहा है। हालांकि ए सर्टिफिकेट मिला है, जो 18 से कम उम्र के बच्चे हैं, मतलब लोग हैं, वो इस मूवी को नहीं देख पाएंगे। लेकिन फिर भी दोस्तों आर बाल्की अलग डायरेक्टर हैं, गजब मूवी लेके आते हैं, तो देखते हैं कि भाई चुप मूवी को कैसा रिव्यू मिलता है। अभी बात करते हैं धोखा मूवी। दे, देखो भाई साहब, धोखा मूवी का बजट 20 करोड़ रुपए, यानी कि चुप से एकदम डबल। तो इस मूवी को हिट होने के लिए 25 करोड़ रुपए तो चाहिए, 25 से 30 करोड़ रुपए। और अगर दोस्तों हम लोग स्टार अपील देखें, आर माधवन की अभी आई थी रॉकेटरी, 30-40 करोड़ रुपए उसने कमाए थे। तो कहीं ना कहीं अगर इस मूवी में पोटेंशियल हुआ और इंगेज कर पाई पीपल को तो ये मूवी भी चल सकती है। उतना हाइप नहीं है क्योंकि बुक माई शो में इसकी इंटरेस्ट सिर्फ और सिर्फ चार के है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ चार हज़ार लोगों ने ही इंटरेस्ट दिखाया है। यही हाल प्रेम गीत थ्री का भी है दोस्तों, लेकिन उसका बजट बहुत ज़्यादा कम है भाई। बताया जा रहा है कि नेपाली तीन करोड़ रुपए बनाया गया उसको, नेपाली तीन करोड़ रुपए। और दोस्तों जितना उस पूरे मूवी के प्रोडक्शन में पैसा लगा है उतना पैसा यहाँ डबिंग में लग गया। जी हाँ गाइस, इसको हिंदी में डब किया गया तो संकेत म्हात्रे की आवाज़ है, पैसा लग गया भाई छः करोड़ रुपए आप लोग मान सकते हो कि इसका बजट है। कोई वीएफएक्स का यूज़ नहीं है, रियल लोकेशन है। तो प्रेम गीत को भाई प्रमोशन, मतलब इसका प्रमोशन करना चाहिए और इस मूवी को चलना चाहिए। अगर मूवी में दम हुआ तो मुझे लगता है कि भारत सबका स्वागत करता है, तो इंडिया के अंदर ये मूवी भी हिट होने की मादा रखती है। और स्क्रीन की गाइज मैंने आपको चुप का बताया नहीं स्क्रीन कितना मिलेगा, हालांकि गाइज ऐसा कोई आंकड़ा नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा चुप को ही मिलेगा। और प्रेम गीत को देखते हैं कितना मिलता है। दोस्तों आपको बता दूं कि छोटे बड़े छोटे बजट की मूवीज़ को स्क्रीन बहुत कम मिलता है, लेकिन जो वर्ड ऑफ माउथ आते हैं उसके बाद स्क्रीन बढ़ता है। तो प्रेम गीत के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता कि कितना स्क्रीन मिलेगा, लेकिन इतना ज़रूर है कि शुरुआत में इसको कम मिलेगा, स्ट्रगल इसको करना पड़ेगा, लेकिन वर्ड ऑफ माउथ से ये आगे बढ़ सकता है। वहीं इसके अलावा दोस्तों अगर बात की जाए धोखा मूवी की, तो देखो भाई धोखा मूवी का बजट मैंने आपको बताया कि 20 करोड़ रुपए है और 25-30 करोड़ रुपए इसको हिट होने के लिए चाहिए। लेकिन स्क्रीन दोस्तों इसको हो सकता है कि चुप के आ, लेवल का मिले, चुप के बराबर का मिले, थोड़ा सा कम मिलेगा, लेकिन आ, इसका कंटेंट ही इसको हिट करवा सकता है। और कहीं ना कहीं दोस्तों आ, ये तीनों मूवीज़ हफ्ते रिलीज़ हो रही है। एडवांस बुकिंग किसी का भी नहीं खुला, मैंने चेक किया। प्रेम गीत की दोस्तों अगर हम लोग देखें बुक माई शो में इंटरेस्ट तो 4.7 के है। तो मुझे आप लोग बताओ कि आपको क्या लगता है कौन सी मूवी चल सकती है और कौन सी मूवी अपना बजट निकाल के हिट हो सकती है comment में। बाकी एडवांस बुकिंग आते ही रिपोर्ट दूंगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।